Now we will see establishing safety policies and guidelines. Safety policies जानने के बाद अब ये ज़रूरी है कि हमें इसको इस्टेब्लिश कैसे करना है, इम्प्लीमेंट कैसे करना है क्लासरूम के अंदर। तो पहला काम तो ये हम करेंगे कि we will use simple and understandable words when explaining the guidelines. बच्चे छोटे हैं अभी और हमने उनको उन अल्फाज में समझाना है जो वो ख़ुद समझ सकते हैं, ठीक है। जैसे जैसे ही वो कोई गलत काम करने लगेंगे तो हमें अब उनको अभी लॉजिक नहीं समझाना कि भाई आप ये क्यों गलत कर रहे हैं, इससे क्या होगा, क्योंकि बहुत सी जो लैंग्वेजेस की कॉम्प्लेक्सिटीज़ हैं अभी बच्चे नहीं समझते। सो आपने फौरी तौर पर उनको रोकना है और आप उनके लिए ना करो, अभी मत करो, ये आप रुक जाएं इससे, इस तरह के अल्फाज अभी आपको इस्तेमाल करने हैं। फिर we have to engage them in appropriate safety behaviours. अब देखिए कुछ सेफ्टी बिहेवियर्स ऐसे हैं जो जैसे जैसे बहुत ऊंची जगह से छलांग लगानी है या भाग के ऐसे फर्श पे चलना है जो अभी जो रफ नहीं है, और चूल्हे के करीब चले जाना है, या अचानक दरवाज़ा बैंग करना है, उसको अंदर हाथ रख के उसको बंद करने की कोशिश करनी है। तो बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिसको हमने साथ के साथ समझाना है। जैसे बच्चे कोई गलत काम करने लगते हैं हमें फौरी तौर पर उनको उससे रोकना है। फिर थोड़ी सी एडवांस प्लानिंग भी इसके लिए ज़रूरी है कि जब आप क्लासरूम के अंदर हैं तो आप पहले से सोच के रखें कि कौन से इक्विपमेंट जो हैं वो बच्चे इस्तेमाल कर सकते हैं और किस जगह पे जा सकते हैं, और अगर ये वो एक्टिविटी करेंगे तो क्या इनको नुकसान पहुंच सकता है। अगर आपने प्लानिंग नहीं की हुई तो फौरी तौर पे रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है। बेहतर यह है कि ऐसा मौका कम ही आए कि उनको कोई नुकसान पहुंचे और आप उनको फौरी तौर पर रोक रहे हों। फिर अब ये सब मुमकिन तो इसी तरह ही है कि आप क्वालिटी सुपरविजन रखें, लेकिन safety policies and guidelines never replace the need for careful adult supervision. देखिए हमने उनको बताया भी है और हमने ख्याल भी रख लिया है, बहुत सी चीज़ें हमने इक्विपमेंट की देखभाल के रखी हैं कि उनको कोई नुकसान ना पहुंचे। इसके बावजूद जो आपकी सुपरविजन है वो किसी चीज़ को रिप्लेस नहीं कर सकती। सो, उस्ताद को, वालिदैन को या केयर गिवर्स को मौके पे मौजूद होना चाहिए ताकि कोई ऐसा बिहेवियर वो ना करें, और अगर वो करें तो उनको फौरी तौर पर रोका जा सके। देखिए अगर तो बच्चा अकेला है तो उसका इंटरेक्शन इक्विपमेंट से होगा, या भाग दौड़ रहा है फ़र्श से होगा, किस तरह की हरकतें कर रहा है, कहीं उसका बैलेंस ना आउट हो जाए, कहीं किसी चीज़ से ऊंची चीज़ से जंप ना कर बैठे, ये चीज़ें हमें अलग से देखनी है। लेकिन अगर वो ग्रुप में है तो फिर चांसेस और बढ़ जाते हैं, क्योंकि अब लड़ाई झगड़े का भी इम्कान है, वो एक दूसरे को भी खींच सकते हैं, किसी और का बैलेंस आउट कर सकते हैं, किसी को धक्का दे सकते हैं, किसी को कोई और नुकसान पहुंचा सकते हैं, हिट कर सकते हैं। समटाइम्स बच्चों के हाथ में कुछ बज़ाहिर जैसे डिंकीज़ हैं।
तो वो कोई ख़तरनाक चीज़ें नहीं हैं, लेकिन जैसे ही उस डिंकी की मदद से किसी के मुंह पे हिट किया जाएगा तो उसको ज़बरदस्त चोट लग सकती है। लाइकवाइज कोई शार्प एजेस वाली चीज़ें जो आप कई दफ़ा ऐसा होता है कि वो ज़रूरत की हैं, जैसे छोटी सीज़र है या रूलर है जो बच्चों के पास अमूमन होता है, ख्वाह प्लास्टिक का ही क्यों ना हो, अगर उसकी मदद से वो किसी को हिट करते हैं तो भी उसको चोट लग सकती है। सो, हमने ख़ास तौर पे what we have to see encouragement of incidental learning behaviours. Incidental learning behaviours का मतलब ये है कि जैसे ही कोई रोकने का मौका आए हमें फ़ौरन उनको मना करना है, क्योंकि आप पहले से उनको, आप तो प्लानिंग कर सकते हैं कि ऐसा सामान इर्द गिर्द मौजूद ना हो जिससे बच्चों को नुकसान पहुंचे, लेकिन बच्चे जो हैं वो कुछ कुछ भी गलत किसी टाइम पे कर सकते हैं। जब वो कुछ गलत कर रहे हों उस मौके पे उनको बताया जाए कि आपने ये नहीं करना, तो फिर ही उनको समझ आएगी। अगर आप शुरू में बताएंगे कि बेटा आपने शार्प चीज़ों को आ, उससे अपने आप को या किसी को नुकसान पहुंचाने की कोशिश नहीं करनी, फ़लाँ चीज़ को आपने इस्तेमाल इस तरह से करना है, फ़लाँ को इस तरह से, तो वो कम ही चीज़ें याद रख सकते हैं और कम ही उन पर अमल कर सकते हैं। तो बेहतर ये है कि हम उनको साथ के साथ समझाते जाएं। सम टाइम जो बिल्कुल क्लोज एक्सपीरियंस होता है वो ज़्यादा लर्निंग में मदद करता है कि जैसे ही उनको पता चले कि ये चीज़ अगला स्टेप जो है वो गलत है तो आप उनको रोकिए। जैसे बाद बच्चे कलाबाजी खाना अचानक शुरू करते हैं, अगर आपने उनको मौके पे नहीं रोका तो हो सकता है चूँकि उनका बैलेंस आउट हो गया तो वो बुरी तरह गिर जाएं। तो आपने उनको सोच समझ के उनकी एज के हिसाब से, लेवल के हिसाब से उनको फिज़िकल मूवमेंट्स भी करने देना है।